चलो क्रिकेट के ऊपर भी थोड़ी सी बात हो जाए। क्रिकेट के ऊपर मैंने कल बहुत ट्रोलिंग की, बहुत ट्रोलिंग की अपने इंडियंस, फेलो इंडियंस की। <laughs> अच्छी खासी उनकी ट्रोलिंग की मैंने। मुझे लग रहा था शायद मैं और माइकल वॉन जो है हम ही हम ही ट्रोलिंग करने लगे हुए थे उनके पीछे। तो ये खैर ये हो गई। ये पिच जो है, कोहली ने कहा बड़ी अच्छी पिच है, एलिस्टर कुक ने कहा, एंड्रू स्ट्राउस ने कहा यार ये क्या आपने किया है। ये पिच ऐसे क्रम्बल कर रही थी जैसे ये बिस्कुट आपके मुंह में नहीं क्रम्बल करता, यानी भुर जाता है, भुर जाना, ऐसे वो लग रहा था कि नीचे एक फटा, फटे के ऊपर उन्होंने रेत को बिखरा दिया। हर तरफ जब बॉल जब पड़ती थी धमाका होता था एक छोटा सा। <laughs> यार, ये यानी मुझे समझ नहीं आती कि, और इसके ऊपर युवराज सिंह ने भी मेरा ख्याल डंडा दिया इनको। मेरा ख्याल यूवी ने, यूवी ने कोई बात की है इनको। यूवी ने कहा कि अगर यही पिचें बनानी थी इंडिया ने तो कुछ अरसा पहले बनाने लग जाते, ताकि जो अनिल कुंबले को 200 विकेटें और मिल जाती, क्योंकि मैं उनकी 700 विकेटें हैं, नहीं उनकी 611 विकेटें हैं, तो उनकी भी 800 हो जानी थी मुरलीधरन के बराबर की। क्योंकि जाहिर बात है इस पिच के ऊपर तो फिर इस पिच के ऊपर जो रूट ने 5 विकेटें ले ली 8 रन दे के, <laughs> तो उस पिच का क्या हाल होगा। तो ऐसी ऐसी इन्होंने ये इन्होंने क्या पिच बनाई। तो बहरहाल जो कुछ मैंने कहा चलो थोड़ी सी ट्रोलिंग करते हैं, तो कल हमने थोड़ी सी ट्रोलिंग की। तो ये <laughs> मैं इंडियंस को छेड़े था थोड़ा सा, ऐसे मजे ना ना लिया करें आप। तो ए, एक बात है, मैंने ये वैसे कहा कि यार ये ग्राउंड बहुत खूबसूरत था। अच्छा ग्राउंड के नाम ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र सिंह मोदी रख दिया। <laughs> नरेंद्र मोदी अपने नाम पे नाम रख दिया। <laughs> ये ये ऐसे है जैसे बंदा अपने आप को ऑस्कर दे दे। <laughs> मुझे और अच्छा जवाब क्या लोग दे रहे हैं? जवाब दे रहे हैं भाई कांग्रेस के लोगों ने भी, भाई कांग्रेस ने भी गलत किया भाई। <laughs> लेकिन आप अपने नाम पे, आप इंडिया में जो सबसे बड़ा पैशन है लोगों का और दुनिया और दुनिया के लेवल पे जो सबसे बड़ी डोमिनेंस है वो क्रिकेट के ऊपर है। जहां जहां इंडियन क्रिकेट का नाम आएगा, जहां जहां क्रिकेट का नाम आता है वहां पे इंडिया का नाम जरूर आता है। इसीलिए उन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम भी बना दिया। यहाँ इसकी कैपेसिटी एक लाख दस हजार है, एमसीजी की एक लाख हजार, एक लाख है, जो कि एक रिकॉर्ड था, सबसे बड़ा स्टेडियम था। तो इन्होंने इतना बड़ा स्टेडियम बना दिया। और उन्होंने कहा नहीं, नरेंद्र मोदी जी ने कहा नहीं मेरे नाम पे रखो ताकि जो ना अब जिक्र होगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम, जब जब इस स्टेडियम का जिक्र होगा नरेंद्र मोदी याद किया जाएगा। But I think Narendra Modi इस गुजरात के सीएम भी थे और आ, इस पे थोड़ा सा क्रिटिसिज्म मैं इसलिए नहीं इतना करूंगा कि मैंने ये ग्राउंड का व्यू जब बार बार देख रहा था, ये इतना खूबसूरत।
ये जो रिवर है पीछे, और इसकी लोगों ने कुछ क्लोजअप फोटोज भी मुझे भेजे, मुझे बड़ी हैरत हुई कि इतना नीला पानी, यानी मैं इमेजिन नहीं कर सकता था कि एक you know India में जब हम देखते हैं गंगा जमुना का आप लोगों ने क्या हाल किया, वहां पे इतना पोल्यूटेड गंद मचाया हुआ है। कराची के बीच की शनीरा अकरम जो है, वसीम अकरम साहब की जो हमारी भाभी है, भाभी जी, वो अक्सर बेचारी फोटोज डाल डाल के इनको शेम करती रहती है कि इतना गंद मचाया हुआ इन्होंने कराची में। तो you know third world countries जिस तरह के होते हैं, तो मुझे नहीं पता था। तो लोगों ने इनकी बिफोर एंड आफ्टर फोटो मुझे भेजी इस रिवर की कि पहले ये बड़ा गंदा था, फिर मोदी जी ने इसके ऊपर बड़ा काम किया और फिर ये बड़ा साफ हो गया। तो ये नरेंद्र मोदी ने इसको बेहतर किया। और ये जाहिर बात है, अहमदाबाद गुजरात के सीएम थे नरेंद्र मोदी, जो मुसलमान जो वहां पे कत्लो गारत दंगे हुए उसको छोड़ के काफी ज्यादा काम मोदी जी ने उसके ऊपर किया। लेकिन एनी how उसके अलावा हम देखते हैं, उसके अलावा मैंने कहा चलो क्रिकेट के ऊपर थोड़ी सी जरा ट्रोलिंग हो जाए। <laughs> ये मैंने कहा देखो जी, जो एक हमने देखी, और ये मैं गलती अभी मैं ऑप्टिमिस्ट था, मैंने कहा टी ट्वेंटी क्रिकेट जो है वो न्यूजीलैंड ने इन्वेंट की, वनडे इंटरनेशनल जो है ऑस्ट्रेलिया ने इन्वेंट की है, टेस्ट मैचेस जो है इंग्लैंड ने इन्वेंट किए, लेकिन दो दिन वाले मैच जो है <laughs> वो इंडिया ने इन्वेंट किए हैं। कुछ ना कुछ तो करना है ना। अच्छा, कई लोग मुझे इसके जवाब में दे रहे हैं ना, भागते ऐसे पागल हो जाते हैं, इतना यानी थोड़ा सा जोक भी नहीं लेते, पागल हो जाते हैं। किसी ने लिखे हुए नीचे ना लिस्ट लिस्ट दी हुई मुझे उन टेस्ट मैचेस की जो दो दो दिनों में खत्म हो गए। ओ भाइयों, उनमें ऐसे नहीं हुआ कि दोनों साइडें फेल हो रही हैं, उनमें एक साइड डोमिनेट कर रही है और एक साइड फेल हो रही है। एक फॉर एग्जांपल एक पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया का मैच था जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने कुछ साढ़े तीन सौ स्कोर किया, पाकिस्तान ने पहले इनिंग में सेवेंटी स्कोर किया और फिर बाद में कोई एटी नाइनटी स्कोर किया, तो दो दिनों में हार गए वो। तो भाई ये वन साइडेड, इसमें पिच का प्रॉब्लम नहीं था, उसमें बैट, इसीलिए कहते हैं लोग, ये कहते थे जब ये उड़ी विकेट ऑस्ट्रेलिया इंडिया इंग्लैंड की जब साइड आउट हो गई तो सारे लोगों ने कहना शुरू कर दिया भाई पहले देख लो इंडिया कैसे प्ले करता है फर्स्ट इनिंग, उसके बाद क्रिटिसाइज करना। इंडिया की टीम भी उड़ गई 148 पे, तब भी हमें क्रिटिसाइज नहीं करने देते। भाई अब तो साबित हो गया कि ये पिच ही बड़ी, पहले दिन में पिच इतनी क्रम्बल कर रही है। सो you know अच्छा कुछ लोग क्या लिख रहे हैं, मुझे मुझे लगता है लोग शायद एक, और ये खैर एक नेचुरल है कि हम लोग टीवी पे देख के क्रिकेट देख के हर कोई समझता है कि बड़ा वो एक्सपर्ट बन जाता, अम, लेकिन जो लोग क्रिकेट खेलते हैं उनका थोड़ा सा लेवल और होता है, उनको पता होता है। अच्छा लोग क्या कह रहे हैं, और एक केविन पीटरसन ने भी नंबर बनाने के लिए किया क्योंकि शायद उसकी इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड के साथ लगती है, इसलिए वो तो हमेशा उल्टा ही कहेगा। अच्छा लोग नीचे क्या कमेंट कर रहे हैं कि जितनी विकेटें गिरी हैं वो सीधी बॉलों पे गिरी हैं, वो टर्निंग बॉलों पे नहीं गिरी। ओ भाई जब पिच इतनी टर्न हो रही हो तो आप प्ले फॉर स्पिन खेलते हैं, अगर आप सीधी बॉल को खेलेंगे तो आपका ऑफ स्टंप उड़ जाएगा। तो इसलिए आपको ये यही तो सारी गेम है। इसीलिए तो कहते हैं कि पांचवें दिन की जो पिच होती है वो बड़ी मुश्किल होती है क्योंकि वो बॉल टर्न हो रही होती है।
इसीलिए स्पिनर जो होता है वो चौथे और पांचवें दिन में आता है। तो ये जो कह रहे हैं वो यही तो डिसीविंग होती है, यही तो, यही तो डिसेप्शन होती है स्पिनर की कि वो तीन बॉलें टर्न करा रहा है, एक बॉल बीच में सीधी फेंक रही है। तो जब वो बैट्समैन जो टर्निंग बॉल के लिए खेल रहा है वो टर्न नहीं हुई, वो सीधी आ गई तो एलबीडब्ल्यू हो गया या बोल्ड हो गया। तो ऐसे ही होता है। तो, तो ये तो बेसिक्स है क्रिकेट की, लेकिन उनको यही नहीं पता, वो नीचे लिख रहे हैं और टर्निंग बॉल पे तो आउट नहीं हो रहे, सीधी बॉल पे आउट हो रहे हैं। एनीहाउ, अगले मैच में मुझे लगता है कि और ये भी जो रूट की गलती हो गई कि उसने बेवकूफ ने तीन पेसर खिला दिए। अगले मैच में तो इनको चाहिए कि पांच स्पिनर खिलाएं एक टेस्ट मैच में। पेसर की जरूरत क्या है? दुनिया का सबसे जबरदस्त बॉलिंग पेयर है इस वक्त जिमी एंडरसन और स्टुअर्ट ब्रॉड, उनके दरमियान में असल कितनी है, आठ सौ विकेटें हैं, नौ सौ विकेटें हैं। वो उनको बॉलिंग ही नहीं कराने को मिल रही। क्या जबरदस्त पिच है। <laughs> जो रूट बॉलिंग करा रहा है, इससे आपको पता चलेगा कि ये ये पिच क्या है। आ, लेकिन एनी how भक्त जो है, सॉरी भक्त नहीं, खैर इसमें जितने भी हमारे इंडियन भाई हैं वो डिफेंड करना उन्होंने, ये इसी को नेशनलिज्म कहते हैं कि आपने बस अपनी कौम को, अपने कंट्री को डिफेंड करना, चाहे सही हो या गलत हो, हर वक्त बस आपने डिफेंड करना, और यही आप लोगों का काम है। सो you know इसको कहते हैं ब्लाइंड नेशनलिज्म। इसलिए मैं नेशनलिज्म के खिलाफ हूं। मुझे देखो इतनी मोस्टली स्ट्रीम्स जो होती है मेरी पाकिस्तान की के ऊपर क्रिटिसिज्म पे होती है, ये नेशनलिस्ट आदमी ये काम नहीं कर सकता। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।